हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज हम जो कि Germany-Russia Nord Stream 2 pipeline project जो है उसी के बारे में आज के इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा और जो भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सब के लिए भी बहुत ही फायदेमंद होगा। तो इस वीडियो को जो है एंड तक जरूर देखिएगा। अभी तक अगर आप लोगों ने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिल सके। और ये जो वीडियो जो है अभी जो कि US ने जो है Germany-Russia के इस NordStream2 PipelineProject पर जो है मतलब बैन लगाया था, तो अभी जो है उन्होंने इसके लिए मंजूरी दे दी है, मतलब ये बैन उठा दिया है। तो इसी के बारे में जो है हम आज के इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन अगर आप आ, मतलब आप लोग जो है आप लोग हमारे वीडियो को एंड तक देखते ज़रूर है, लेकिन लाइक करना शायद भूल जाते हैं, तो प्लीज़ हमारे वीडियो को जो है एंड तक देखने के साथ साथ लाइक करना प्लीज़ मत भूलिएगा। तो चलिए आज का जो डिस्कशन है वो अभी हम शुरू करते हैं। तो हाल ही में जो है यूएसए ने जो है यानी कि अमेरिका ने जो है Germany-Russia Nord Stream 2 pipeline NS2P project को जो है मंजूरी दी है, जिससे कि रशिया पर जो है यूरोप की जो मतलब यूरोप की जो ऊर्जा निर्भरता जो है वो काफ़ी बढ़ जाएगी। और अमेरिका ने जो है इससे पहले रशिया और जर्मनी के बीच ये जो मतलब गैस पाइपलाइन जो है इसको पूरा करने पर मतलब बैन लगा दिया था, प्रतिबंध लगा दिया था। तो ये NordStream2 pipeline क्या है थोड़ा सा उसके बारे में हम जानते हैं। ये जो है ये ट्वेल्व हंड्रेड किलोमीटर लंबी पाइपलाइन है जो कि रशिया में उस्त लुगा से जर्मनी में ग्रिफ्सवाल्ड तक बाल्टिक सागर के रास्ते से होकर गुजरती है। इसमें जो है हर साल पचपन बिलियन क्यूबिक मीटर गैस ले जाने की क्षमता होगी। और ये जो पाइपलाइन जो है इस पाइपलाइन को बनाने का जो निर्णय जो है वो साल 2015 में लिया गया था। NordStream 1 सिस्टम को जो है पहले ही पूरा किया जा चुका है और अभी NordStream2 pipeline के साथ मिलकर जो है ये जर्मनी को हर साल जो है 110 बिलियन क्यूबिक मीटर गैस की आपूर्ति करेगा। ठीक है, तो अभी ये जो है ये अभी क्या करेगा कि NordStream 1 सिस्टम जो है उसको ऑलरेडी कर दिया मतलब गया है, उसको पूरा किया जा चुका है ऑलरेडी। और अभी NordStream2 pipeline जो है उसके साथ मिलकर जो है जर्मनी को जो है अभी हर साल 110 बिलियन क्यूबिक मीटर की जो गैस जो है उसकी आपूर्ति की जाएगी, मतलब सप्लाई किया जाएगा। और <clears throat> उसके बाद आता है इसका प्रभाव। तो तो पहला तो है कि US डिपेंडेंस ऑन रशिया, यानी कि रशिया पर जो है यूरोपीय संघ की निर्भरता। तो ये जो है प्राकृतिक गैस जो है इसके लिए रशिया पर यूरोप की निर्भरता को और ज़्यादा बढ़ाएगा, जबकि वर्तमान में जो है यूरोपीय संघ के देश पहले से ही अपनी 40% जो गैस संबंधी आवश्यकताओं के लिए जो है रशिया पर निर्भर है।
देन दूसरा आता है बाईपासिंग यूक्रेन। तो यूक्रेन पर जो है इसका मतलब नेगेटिव एक इम्पैक्ट पड़ेगा क्योंकि रशिया और यूरोप के बीच में जो है एक मौजूदा पाइपलाइन है जो कि यूक्रेन से होकर गुजरती है। लेकिन अभी Nord Stream two pipeline project पूरी हो जाने के बाद जो है यूक्रेन को बाईपास कर देगी। और इसके कारण जो है यूक्रेन को जो है हर साल जो लगभग थ्री बिलियन डॉलर की जो महत्वपूर्ण पारगमन शुल्क जो मिलता है तो ये जो टैक्स जो मिलता है उसका नुकसान होगा यूक्रेन को, ठीक है। देन उसके बाद आता है रशिया के लिए भू राजनीतिक जीत, यानी कि जियोपॉलिटिकल विन फॉर रशिया। तो अभी ये जो है रशिया के लिए एक भू राजनीतिक जीत और संयुक्त राज्य अमेरिका तथा उसके जो सहयोगियों के लिए जो है परेशानी का सबब हो सकती है, क्योंकि अभी ये जो होगी रशिया के लिए फायदेमंद होगा तो इसलिए ये मतलब हो सकता है। तो अभी दूसरा उसके बाद आता है कि संयुक्त राज्य का जो नया जो रुख है वो कैसा है, थोड़ा सा उसके बारे में जाते हैं कि रशिया को जो है धमकी देने का नरम विकल्प था ये। तो अमेरिका ने जो है रशिया को धमकी देने के लिए जो है नरम विकल्प को अपनाया है कि अगर ये पाइपलाइन का जो यूज़ जो है किया जाता है तो इससे यूक्रेन या पूर्वी यूरोप के अन्य देशों को नुकसान पहुँच सकता है। और एक तरफ ये जो रशिया के जो हाइड्रोकार्बन तक जो पहुँच प्राप्त करना चाहता है, वही दूसरी ओर रशिया राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को जो है शंका में डालता है, जो कि साल 2014 के क्रीमियन संघर्ष और वर्ष 2016 यानी कि साल 2016 तथा साल 2020 के जो अमेरिकी चुनावों में जो कथित हस्तक्षेप जैसे अपराधों की एक श्रृंखला के लिए उत्तरदायी है। तो <clears throat> रशिया को जो है अभी ढीली तौर पर जो है धमकी दिया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा। तो रशिया के खिलाफ जो है मतलब क्यों मतलब यूएस ने बैन लगा था, इसी कारण ये जो कारण अभी जो मैंने बोला यही कारण था कि रशिया को जो है मतलब रशिया पर जो है बैन लगाया था, एक कारण था ये। देन दूसरा जो है रशिया के खिलाफ जो है जर्मनी का अपना अधिनियम। तो यूएस जर्मनी समझौता दर्शाता है कि अगर रशिया ऊर्जा को एक हथियार के रूप में इस्तेमाल करने और यूक्रेन के खिलाफ आक्रामक कार्रवाई करने का प्रयास करता है तो जर्मनी जो है वो खुद को प्रतिबंध मतलब खुद में ही जर्मनी जो है अपने आप को जो है प्रतिबंध लगाएगा तथा रशिया निर्यात को सीमित करेगा, ठीक है। देन उसके बाद आता है ग्रीन फंड फॉर यूक्रेन। तो जर्मनी को जो है मौजूदा रशिया यूक्रेन गैस पारगमन समझौते को जो है दस साल तक बढ़ाने के लिए सभी जो उपलब्ध शक्तियाँ जो है या फिर लाभों का जो उपयोग जो है यूज जो है वो करना है। तो जर्मनी को जो है जर्मनी को भी यूक्रेन की ऊर्जा व्यवस्था में सुधार हेतु नए निर्मित वन बिलियन डॉलर के ग्रीन फंड में कम से कम 175 मिलियन डॉलर का योगदान करना है। तो ये अभी जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका का जो नया रुख था इसके लिए ये था।
तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही था। शाम को हम फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए जो है हमारा जो चैनल है उसको देखते रहिएगा, Like Share और Subscribe करना प्लीज़ मत भूलिएगा। कोई अगर सुझाव हो तो कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा, क्योंकि आपका जो सपोर्ट है वो हमें बहुत ही मोटिवेट करता है हार्डवर्क करने के लिए। और कोई अगर सुझाव हो तो कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा। और ऐसे जो वीडियो जो है हमें बनाने के लिए बहुत ही परिश्रम और रिसर्च की ज़रूरत होती है, तो आशा करती हूँ हमारे परिश्रम को आप लोग सपोर्ट ज़रूर करेंगे। So please keep supporting us and keep watching our videos, like, share and subscribe. Take care. Jai Hind.